नमस्कार दोस्तों, BCD Tech के इस भाग में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों ये है CoolPad का Cool1 और Specialization दिखा जाए तो इसके अंदर आपको मिल जाएगी 4050 mAh की बैटरी और USB-C टाइप पोर्ट है जो कि इसको चार्ज कर सकता है आया जो चार्जर है आपको 5V और 2A का मिल जाएगा और जो केबल है आपकी USB-C टाइप वाली केबल है तो फिलाल कोशन ये है क्योंकि यहाँ पर Specialization में लिखा गया है कि यह जो फोन ये आपका Quick Charging को सपोर्ट करता है अब कौन सी Quick Charging 1.0, 2.0 या 3.0 यहाँ पर GSM Arena की बात करें तो उन्होंने लिखा हुआ है कि यह जो फोन है आपका Qualcomm Quick Charging 2.0 को सपोर्ट करता है तो फिलाल एडेप्टर तो साथ में आ नहीं रखा है क्योंकि यह अगर आप यहाँ पर रेटिंग पर सकते हूँ तो 5V और 2A तो फिलाल यह तो इसको Qualcomm Quick Charging 2.0 या 3.0 को सपोर्ट नहीं करते हैं तो क्या मैं इस फोन को फास्ट ली चार्ज कर सकता हूँ तो इसके लिए मैं मेरे पास एक अडेप्टर है आपने पहले भी दिखा होगा इस अडेप्टर को मेरे वीडियो में ट्रांस्मॉट का अडेप्टर है और यह आपका Qualcomm Quick Charging 3.0 को सपोर्ट करता है तो आईए इसको लगा कर लेते हैं केबल में यह यह यूज कर लेता हूँ तो यहाँ पर charging को monitor करने के लिए मैं अपना यह USB मेटर यूज कर रहा हूँ तो मैं इसको लगा देता हूँ तो आप तो इसको यह है आपकी power तो आए इसको connect कर देते हैं तो connect करने के लिए मैं यहाँ पर इसकी cable यूज कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं इसको दाल देता और यहां पर आप वोल्टेज और एंपियर रेटिंग देशते हो वोल्टेज आपकी करीबन करीबन 5 वोल्ट है और एंपियर 0.7 तो वेट करते हैं क्योंकि कुछ साइकिंड के बाद यह अपना सुच कर जाता है अगर यह क्वालकॉम क्विक चार्जिंग 2.2 को सपोर्ट करे अगर यह 3.2 को सपोर्ट करेगा तो यहां पर वोल्टेज है यह आपकी स्विच करके 6 वोल्ट 7 वोल्ट मतलब 5 से लेकर आपकी 12 यह 9 के बीच में रहेगी मतलब की इन बिट्वीन वोल्टेज भी आपको देखने के मिलेगी तो फिलाल वोल्टेज यहां पर नहीं बढ़ी दो एंपियर वाली तो आईए एक वार मैं अपने लाटी भी लाटू को लगा देता हूं तो यह लीटू है और लीटू चार्जिंग दे सकते हो अब वोल्टेज इंक्रीज कर गी है 6.43 तो फिलाल यह आपका फोन यहां पर क्वालकॉम क्विक चार्जिंग कॉन से लाली को आपका 3.0 को सपोर्ट करता है क्योंकि वोल्टेज आपकी नहीं 9 वोल्ट है नहीं 5 वोल्ट है उसके बीच में है तो यह आपकी 3.0 को सपोर्ट करता है जबकि यह कूल पैट कूल वन कोई भी चार्जिंग टेकनोलोजी को सपोर्ट नहीं करता है तो यहां पर दोस्तों यह होना possible भी नहीं है आई एक वार इसका अपना adapter लगा कर देख लेते हैं तो मैंने अब इसका अपना adapter लगा दिया पांच वोल्ट और 1.5 ampere तो देख लेते हैं कुछ time के लिए तो नहीं तो फिलाल यहां पर definitely यह जो system है यह आपका Qualcomm क्विक चार्जिंग नहीं 3.0 को सपोर्ट करता है नहीं 2.0 को सपोर्ट करता है किसको सपोर्ट करता है 1.0 मतलग कि यहां पर आप पांच वोल्ट और 2 ampere के चार्ग कर सकते हो तो क्या पता है इसके जो यू आई है यहां पर स्कैटिंग से बंद कर रखिए आए सेटिंग में देख लेते हैं सेटिंग में अगर मैं यहां पर बैटरी पार्ट पर जाता हूं तो बैटरी पार्ट में आप दिसोते है कि कोई कुई चार्जिंग वाली option नहीं है जबकि अगर आप सेम इसमें सपोर्ट नहीं करता है तो फिलहाल यहां पर थोड़ा सा यह बूरा लगता है कि यह फोन यहां पर इतना अच्छा होने के बाद भी सेम इंटर्नल होने के बाद भी मतलब कि इस तरह तो अच्छा ही फोन है यह तो बट इसके बाद भी यह फोन है आपका Qualcomm Quick Charging 2.0 यह 3.0 को सपोर्ट नहीं करता है यहां पर बैटरी बढ़ गई है तो मुझे नहीं लगता है कि दोस्तों यह फोन आपका फास्टली चार्ज हो पाएगा इन फ्यूचर भी मेभी यहां पर अगर कोई software अपड़ेट यह फ्रिम्वेर अपड़ेट आती है तो मेभी हो सकता है कि इसके हाड़वेर तो सपोर्टिड हो बट यहां पर software पार्ट से क्योंकि Qualcomm की लाइसेंसिंग लेनी पड़ती है इस क्विक चार्जिंग टेक्नोलोजी को यूज़ करने के लिए तो मेभी हो सपता है कि यहां पर उनने पैसे ना दिया हो और मेभी future में अगर उनकी डील बन जाती के साथ तो इस फोन के ऊपर कुछ चार्जिंग 3.0 या 2.0 आ सकती है आपने इस फोन को देखा होगा इसकंदर जो आई थी वह आई थी 2.0 और जैसे future में 3.0 आई तो इसके ऊपर भी अपने अप्ग्रेड हो गया तो मेभी same scenario यहां पर हो सकता है बट अभी currently यह फोन आपका यह वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो लाइक कर दे नहीं पसंद आई तो डिस्लाइक कर सकते और अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सस्क्राइब नी कर रखा है लिंक यहां पर फ्लैश करोगा इस पर क्लिक कर शिसक्राइब कर लिजिए और साथ में एक बेल आइकन को टैप करना ना भूलें क्योंकि अगर आप उसको कर देते हो तो हमारी कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं हो पाएगी नमस्कार जै हिन जै भारत बंदे मातरम